यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा realme C3 December 2020 new update A.55 के बारे में। अब यहाँ पर दोस्तों मैंने अपने realme C3 के अंदर A.55 का जो अपडेट है दिसंबर अपडेट, उसको भैया मैनुअली इंस्टॉल कर लिया है। तो इसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। अगर आप realme C3 या फिर Narzo 10 10a use करते हो तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखो, क्योंकि इन तीनों ही डिवाइस का जो सॉफ्टवेयर है वो एग्जैक्ट सेम है। तो इसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। कंप्लीट रिव्यू वीडियो होने वाला है, तो वीडियो को आप कंप्लीट देखो। अब सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको मैनुअली अपडेट करना है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाके इस आ, आ, मतलब वर्जन को A.55 वाले वर्जन को डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आपको नहीं पता कि मैनुअली अपडेट कैसे करते हैं तो इसके रिगार्डिंग भी मैंने एक वीडियो बना के रखा है, उस वीडियो का लिंक भी आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो डाउनलोड लिंक और साथ में अपडेट कैसे करना है उन दो, उन दोनों ही वीडियो, मतलब एक तो डाउनलोड लिंक आपको मिलेगा और साथ में जो मैंने वीडियो बनाया है कैसे अपडेट करना है वो आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जाके आप चेकआउट कर सकते हो। अब जहां तक बात है इस अपडेट की, तो सबसे पहले भैया जाते हैं हम अपने फ़ोन के सेटिंग्स में, उसके बाद में हम जाते हैं सीधा सॉफ्टवेयर अपडेट पे। तो यहाँ पर दोस्तों RMX 2027 जो कि यहाँ पे realme C3 का मॉडल नंबर और साथ में A.55 का जो अपडेट है वो मेरे फ़ोन में इंस्टॉल्ड है। जहां तक बात है फीचर्स की, तो आपको कुछ इस टाइप के चेंज लॉग देखने को मिल जाता है। सबसे पहला जो यहाँ पे चेंज हुआ है वो है सिक्योरिटी पैच के अंदर। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको जाके दिखा देता हूँ। अभी आपको मिलेगा नवंबर फिफ्थ नवंबर 2020 का सिक्योरिटी पैच। आपको पता है ये लेटेस्ट पैच, मतलब इसी को आप लेटेस्ट पैच बोल सकते हो, क्योंकि ऐसा जुलाई के महीने से हो रहा है। अगस्त का जो अपडेट है वो हमें सितंबर के महीने में मिला, जुलाई का अपडेट अगस्त में मिला, फिर अगस्त का सितंबर में मिला, फिर सितंबर का अक्टूबर में मिला, और जो अक्टूबर का अपडेट है वो नवंबर में मिला। अब यहाँ पर दोस्तों जो नवंबर का अपडेट है वो हमें दिसंबर के महीने में देखने को मिला है। तो आपको यहाँ पे फिफ्थ नवंबर 2020 का जो सिक्योरिटी पैच है वो सबसे पहले देखने को मिल जाता है। इसके बाद दोस्तों बात करते अगर हम अगले चेंजेस की, तो added short press the power button to turn off flashlight feature while screen off. तो इसका मतलब मैं आपको बता देता हूँ, मान लो भैया आपका जो स्क्रीन है, जो मोबाइल का स्क्रीन है वो फिलहाल ऑफ है और जो फ्लैश लाइट है वो फिलहाल ऑन है, तो उस टाइम पे अगर आप अपने पावर बटन को थोड़ा सा प्रेस करके रखते हो, यहाँ पे शॉर्ट प्रेस की बात हो रहा है, तो अगर आप इस टाइम पे अपने पावर बटन को थोड़ा सा प्रेस करके रखते हो तो जो फ्लैश लाइट है ना वो अपने आप ही ऑफ हो जाएगा। तो मैंने आपको वीडियो में दिखा भी दिया है कैसे, मतलब कैसे ये जो फीचर ये काम कर रहा है, और इसके रिगार्डिंग मैंने आपको बता भी दिया है। इसके बाद दोस्तों बात करते अगर हम अगले चेंजेस की, तो यहाँ पे added a new icon for phone calls with Bluetooth earphones. अब ये जो फीचर है ना, ये मैं आपको प्रैक्टिकल करके नहीं दिखा सकता क्योंकि मेरे पास कोई ब्लूटूथ ईयरफोन्स नहीं है, लेकिन मैं आपको फिर भी बता देता हूँ। देखो इतना कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं।
अगर आप अपने फ़ोन के साथ में कोई भी ब्लूटूथ ईयरफोन्स को कनेक्ट करते हो और उस टाइम पे अगर आपके पास कोई कॉल आता है और अगर आप उस कॉल को रिसीव करते हो तो आपको स्टेटस बार के ऊपर एक डेडिकेटेड आइकन देखने को मिल जाएगा। एकदम सिंपल सा फीचर है, बस एक आइकन ऐड हुआ है। लेकिन मैं आपको ये जो फीचर है, मतलब जो आइकन है, मैं आपको वो प्रैक्टिकली नहीं दिखा सकता क्योंकि मेरे पास, जैसे कि मैंने आपको बताया, कोई ब्लूटूथ ईयरफोन्स नहीं है। इसके अलावा दोस्तों बात करते अगर हम अगले चेंजेस की, तो कैमरे के अंदर optimize the image quality in some scenarios. तो यहाँ पर दोस्तों Camera Improvement देखने को मिला है इस अपडेट के साथ में। अगर आप अभी अपने फ़ोन से कोई भी फोटो वगैरह को कैप्चर करोगे, कोई फोटो वगैरह को क्लिक करोगे, तो आपको भैया थोड़ा सा बेटर क्वालिटी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों ये था कुछ ऑफिशियल फीचर्स, मतलब अगर आप जाते हो सेटिंग्स में, फिर सॉफ्टवेयर अपडेट पे, फिर दोस्तों अगर आप जाते हो फीचर्स में, मतलब चेंज लॉग पे, तो चेंज लॉग में भैया इतने तक ही मेंशन है। अब जहाँ तक बात है न्यू क्या कुछ ऐड हुआ है, तो देखो ज़्यादा कुछ इस अपडेट के साथ में आपको मिलेगा नहीं। यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ नए ऐप्स के जो है ना वर्जन देखने को मिल जाते हैं। मैंने यहाँ पे ऐड करके रखा है, यहाँ पे camera, dog vault, F M radio, game space, mail app, साथ में वन टैप लॉक स्क्रीन और जो फोटोज ऐप है, आपको इन सभी ऐप्स का जो न्यू वर्जन है, जो न्यू बिल्ड है, वो देखने को मिल जाता है। Game Space का यहाँ पे वर्जन है 2.0.63 और फोटोज ऐप का यहाँ पे वर्जन है 7.3.8। तो यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ न्यू ऐप्स के, मतलब न्यू ऐप्स तो नहीं है, ऐप्स वही पुराने से है, लेकिन आपको इन ऐप्स के कुछ नए जो वर्जन है, कुछ जो नए बिल्ड है, वो देखने को मिल जाता है। साथ में दोस्तों अगर आप जाते हो अपने फ़ोन के सेटिंग्स में, उसके बाद अगर आप जाते हो अपने home screen and lock screen magazine वाले ऑप्शन पे, तो यहाँ पर दोस्तों ये जो आपको फीचर देखने को मिला है ना, display keyboard when entering app drawer, ये वाला जो ऑप्शन था ना, ये वाला जो सेक्शन था, वो पहले होम स्क्रीन मोड के अंदर था, लेकिन अभी दोस्तों इसको अलग कर दिया गया है। अगर दोस्तों अभी जाओगे अपने फ़ोन के सेटिंग्स में, फिर home screen and lock screen magazine वाला ऑप्शन पे, तो आपको यहाँ पे डायरेक्ट ये वाला जो फीचर है display keyboard when entering app drawer, ये आपको यहीं पे डायरेक्ट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों यही थे कुछ फीचर्स जो कि ऐड हुए हैं ए डॉट फिफ्टी फाइव वाले अपडेट के साथ में। इससे पहले वाला जो अपडेट था ना ए डॉट फोर्टी नाइन, उस वाले अपडेट के साथ में काफ़ी सारे जो फीचर्स है वो हमें देखने को मिले थे। मैंने ए डॉट फोर्टी नाइन वाले अपडेट के रिगार्डिंग दो वीडियो बनाया था, एक था रिव्यू वीडियो और दूसरा था हिडन फीचर्स। तो बहुत सारे फीचर्स यार पहले ही ऐड हो चुके हैं, लेकिन हाँ इस वाले अपडेट के साथ में हमें इतना कुछ ज़्यादा फीचर्स देखने को नहीं मिला, बट कोई बात नहीं, अपडेट तो आ रहा है realme C3 में, बहुत सारे अपडेट्स आए अब तक, तो इसके बारे में मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। वैसे Realme UI 2.0 का जो अपडेट है वो realme C3 के लिए मार्च के महीने में रोल आउट कर दिया जाएगा। काफ़ी सारे लोग यार कमेंट करके पूछते रहते हैं, तो सोचा कि आपको इस वीडियो में एडिशनली बता देता हूँ। realme C3 में Realme UI 2.0 का जो अर्ली एक्सेस अपडेट है वो मार्च के महीने में, नेक्स्ट ईयर मार्च के महीने में रोल आउट कर दिया जाएगा। तो टेंशन वाली बात नहीं है, जब आएगा तो इसके रिगार्डिंग, मतलब उसके रिगार्डिंग बताऊंगा और जो भी वीडियोस वगैरह है वो भी आपको टाइम टू टाइम मिल जाएगा। तो इतना ही दोस्तों इस वीडियो के अंदर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो। मिलता है आपसे अगले वीडियो में नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए ऐसे ही बने हमेशा स्मार्ट रहिए।
Now I gotta say goodbye.